साइबर अपराधियों ने फ्रॉड का नया तरीका निकाला है। अब ना तो आपको ओटीपी आएगा और ना ही कोई मैसेज आएगा, पर आपके खाते से पैसे गायब हो जाएंगे। साइबर अपराधी अब खाते से पैसे खाली करने की नई तकनीक का इस्तेमाल कर रहे हैं। इससे पुलिस भी हैरान और परेशान है। साइबर अपराधी अब लोगों के खाते खाली करने के लिए फिंगरप्रिंट का सहारा ले रहे हैं। दरअसल साइबर अपराधियों की पहुंच सरकारी दफ्तरों तक हो गई है और उन्हें हम लोगों के हस्ताक्षर और फिंगरप्रिंट आसानी से मिल जा रहे हैं, जिसके जरिए वे बैंक खाते तक पहुंच रहे हैं। पिछले दिनों बिहार के नवादा जिले में ऐसा ही एक फ्रॉड हुआ है। यहाँ एक महिला के खाते से किस्तों में हजारों रुपए निकाल लिए गए और उसकी जानकारी महिला को बाद में मिली, तब वह साइबर क्राइम ब्रांच पहुंची। जब पुलिस इस मामले के तह में गई तो पता चला कि साइबर अपराधी की पहुंच सरकारी कार्यालय हो गई है, जहां हस्ताक्षर के साथ साथ अंगूठे या पांचों उंगलियों के निशान लिए जाते हैं। वहां से उन कागजातों को निकाल कर उनसे छेड़छाड़ कर फेविकॉल के सहारे लोगों का फिंगरप्रिंट के इस्तेमाल से मिनी बैंकों से पैसा निकाल लिया जाता है। साइबर अपराधी फिंगरप्रिंट की क्लोनिंग कर लोगों के खाते से पैसे उड़ा रहे हैं। पहले जहां थर्मल स्कैनर, इमेज बूस्टर जैसे कई जगहों से फिंगरप्रिंट लिए जाते थे, पर अब प्लास्टिक चिपकाने वाले ग्लू गन से भी फिंगरप्रिंट की क्लोनिंग कर रहे हैं। बता दें कि आप अपना पिन और पासवर्ड तो चेंज कर सकते हैं, लेकिन कभी भी अपने फिंगरप्रिंट को नहीं बदल सकते हैं और इसी का इस्तेमाल कर अब साइबर अपराधी लोगों को चूना लगा रहे हैं।
IDTV indradhanush.